बॉलिवूड एक्ट्रिस कांगन लनावत की हाल ही में ट्वीटर पर वापसी हुई और उन्होंने प्लैट्फॉर्म पर अपनी वापसी के साथ ही एक बार फिर बॉलिवूड पर निशाना साथ दिया है एक्ट्रिस के निशाने पर इंदिनोष शारुखान और उनके फिल्म पठान है जो हाल ही में रिलीज हुई है कंगन लगातार अपने चिर परिचित अंदाज में पठान पर निशाना साथते नज़र आ रही है और एक बार फिर उन्होंने इसे फिल्म को लेकर ट्वीट किया है इस बार एक्ट्रिस ने पठान की सफलता पर हैरानी जाही की उन्होंने भारत की जनता पर कुछ हैरत अंगेज आरोब भी लगाए है दरसल कंगन नावत का मानना है कि भारते दर्शक हमेशा बालिवूड के तीन खानों को ही पसंद किया है और शारुखान की हालिया रिलीज पठान की सफलता उसी का प्रमान है माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर पर कंगना ने लिखा पठान की आपार सफलता के लिए शारुखान और दिपिका पदिकोन को बधाई ये साबित करता है कि हिंदु मुस्लिम शारुखान को समान रूप से प्यार करते है बैश्कार फिल्म को नुकसान नहीं पहुँचाता बलकि मदद करता है अच्छा संगीत काम करता है और भारत सुपर सेकुलर है कंगना ने से पहली भी पठान को लेकर कई ट्वीट्स किये थे जिसके बाद दुशारुखान के फैंस के निशाने पर आ गई थी अभी नेत्री ने कभी पठान के टाइटल पर नाराजगे जाहिर की और इसे पाकिस्तान से जोड़ दिया तो कभी अन्य वजहों से फिल्म पर लगाता निशाना साती दिखी इससे साफ है कि कंगना पठान के सफलता से कुछ खास खुश नहीं है हाला कि उन्होंने फिल्म की जबर्दस कमाई को लेकर फिल्म के लीड स्टार्स को बदाई जरूर दी है